नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। दोस्तों, हमने आज आपके लिए ये वीडियो तैयार किया है SOCIAL SCIENCE से रिलेटेड, यानी जो आपके एग्जाम में सामाजिक विज्ञान से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं, उन प्रश्नों को हमने आज इस वीडियो के माध्यम से तैयार किया है, जिससे आपका तैयारी अच्छे से हो सके। तो दोस्तों, आपको करना क्या है, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे हम अपना जो भी नेक्स्ट वीडियो डालने वाले हैं वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंच जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन आपके इस तरह से आते हैं कि जैसे पूछ लिया संविधान क्या है। संविधान देखिए, बहुत सी इस ये संविधान हमारा जो है बहुत बड़ा है, बहुत सी चीज़ें हैं संविधान में। तो इसकी जो प्रमुख बातें हैं वो आज हम जान लेंगे इस वीडियो के माध्यम से। देखिए, हमारा उत्तर ये हो सकता है कि संविधान उन आधारभूत नियमों व कानूनों का संग्रह है जिसके आधार पर किसी देश का शासन चलाया जाता है। यानी संविधान क्या होता है, वह आधारभूत नियम व कानून को संग्रह है। यानी किसी भी देश का जो कानून होता है वो क्या होता है, उसी शासन क्या होता है, वहाँ का शासन कैसे चलाया जाता है, संविधान के माध्यम से चलाया जाता है। तो अगर आपको इसकी डिफिनीशन लिखने को हुई तो आप डिफिनीशन ये लिख सकते हैं, संविधान उन आधारभूत नियमों व कानूनों का संग्रह है जिनके आधार पर किसी देश का शासन चलाया जाता है। सिर्फ आपको इतना याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपका ये है कि संविधान सभा का गठन कब हुआ था। तो संविधान सभा का गठन कब हुआ? भारत में संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 ईस्वी को हुआ था। ये आपको ये याद रखना है, संविधान सभा का गठन जुलाई 1946 ईस्वी को हुआ था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई? भारतीय संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। नेक्स्ट है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कब व किसे बनाया गया? संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष 11 दिसंबर 1946 ईस्वी को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को बनाया गया, याद रखिएगा। अगला है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे, जिन्होंने बहुत ही बड़ा योगदान दिया इस संविधान के निर्माण में। इनको क्या कहा जाता है? संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष के रूप में इन्होंने नियुक्त किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका ये बन सकता है कि संविधान की प्रमुख विशेषताएं बताइए। अगर आपसे कोई एग्जाम हुआ, WRITTEN EXAM हुआ, अगर आपको लिखने के लिए आ गया कि संविधान की प्रमुख विशेषताएं बताइए, तो आप शॉर्ट में अच्छे से यही लिख सकते हैं कि संविधान क्या होता है। संविधान की विशेषताएं निम्नलिखित हैं। अत्यंत विस्तृत व व्यापक है यह संविधान, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य है, संसदीय शासन प्रणाली है, मूल अधिकारों की व्यवस्था, धर्मनिरपेक्ष राज्य। ये सब किसके अंतर्गत है? संविधान के अंतर्गत है। इसकी प्रमुख विशेषताएं हैं। चलिए आगे देखते हैं।
दोस्तों, हमारे मौलिक अधिकार के बारे में आप शायद जानते भी होंगे, हमारे मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं। तो भारतीय नागरिकता को कुल छः मूल अधिकार प्राप्त हैं। तो वो छः मूल अधिकार कौन-कौन से हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी-कभी ये पूछ लेता है, इसी में लोग कभी कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप इसको याद कर लीजिए। पहला अधिकार कौन सा है? समानता का अधिकार। दूसरा स्वतंत्रता का अधिकार, तीसरा शोषण के विरुद्ध अधिकार, और चौथा है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, पांचवा है संस्कृति व शिक्षा संबंधी अधिकार है, और लास्ट है छठवां नंबर है संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो टोटल ये छह क्या हैं, मूल अधिकार हमें प्राप्त हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सूचना का अधिकार कब लागू हुआ? यानी जो सूचना सूचना का अधिकार अधिनियम जो लागू हुआ था वो कब हुआ था? तो यह अधिनियम 2005 15 15 जून 2005 को पारित हुआ व 12 अक्टूबर 2005 को यह क्या हुआ, लागू हुआ है। ठीक है, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि सूचना का अधिकार क्या है। सूचना का अधिकार देखिए क्या होता है। सूचना का अधिकार से आशय उस वैधानिक अधिकार से है जो किसी देश के लोगों को सरकारी कार्यों संबंधित सूचनाएं प्राप्त करने व पहुंच के अवसर प्रदान कराता है। यानी सूचना का देखिए अधिकार क्या होता है, उसका आशय यह है उस वैधानिक अधिकार से है जो किसी देश के लोगों को सरकारी कार्यों से संबंधित सूचनाएं प्राप्त करने व पहुंचाने का अवसर प्रदान करता है। ठीक है, अब देखिए कहीं भी कोई देश का कोई भी व्यक्ति हो, उसे क्या होता है कि उसी सूचना क्या होता है, पहुंचाया जाता है तथा वो प्राप्त करता है किसी न किसी माध्यम से, तो वही होता है सूचना का अधिकार। चलिए आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो देखिए दोस्तों, लास्ट क्वेश्चन हमारे पास ये है कि मूल कर्तव्य क्या होता है। अगर आपके एग्जाम में पूछ लिया कि मूल कर्तव्य के बारे में बताइए या आप मूल कर्तव्य से क्या समझते हैं, तो आप क्या बताएंगे? मूल संविधान में मूल कर्तव्यों की व्यवस्था नहीं की गई है, किंतु बयालीसवें संवैधानिक संशोधन अधिनियम 1976 के द्वारा संविधान में 10 मूल कर्तव्य लिए गए हैं। छियासीवें संशोधन द्वारा एक और कर्तव्य जोड़ा गया। अब कुल मिला के कितने हो गए हैं, 11 मूल कर्तव्य हो गए हैं। ये हमारे क्या है, 11 मूल कर्तव्य हैं। तो दोस्तों ये थे हमारे आज के टॉप 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और हमारे नए व्यूवर्स हैं जो इस वीडियो को अभी तक जो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे हम अब जो अपना नेक्स्ट वीडियो डालने वाले हैं वो आप तक नोटिफिकेशन के माध्यम से पहुंच जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।